आज जो मैं आपके सामने एक बातें बताने जा रहा हूं वह जरूर ही आपके लिए कड़वी होगी और आपको कड़वा भी लगेगा, लेकिन दुनिया की सच्चाई यही है। आज जो दुनिया में बहुत सारे व्यक्ति हैं, आप भी उसमें शामिल हैं। आप हमेशा दुखी रहते हैं, हर चीज़ को सोचते रहते हैं। क्यों? क्योंकि आप जो चाहते हैं वो आपको मिल नहीं पाता है। तो क्या जीवन ने आपका ठेका ले रखा है कि आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा? कुछ करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है, आगे बढ़ना पड़ता है, दौड़ना पड़ता है, चलना पड़ता है। और आप सोचते हैं कि मैं बैठे बैठे मेरे नसीब में सारा चीज़ हो जाए, तो ये कभी नहीं होगा। आपको जब जीवन मिला है तो आपको ईश्वर ने, आपको प्रकृति ने या आपके केमिकल रिएक्शन ने आपको हर चीज़ नहीं प्रदान किया है, आपको खुद बनानी पड़ती है उसे। और आप जो चाह रहे हैं, जो आपकी इच्छाएं हैं, वो कभी शांत होने वाली नहीं है। आपको अपने मन पे काबू रखना होगा, लगातार अपने मंजिल की ओर ध्यान रखना होगा, हमेशा आगे बढ़ते रहना होगा और तब जाके आपके सुखमय जीवन आएंगे। और आप चाहते हैं कि मैंने सीटेट का फॉर्म डाल दिया, मैंने यूपीएससी का फॉर्म फॉर्म डाल दिया, बैंकिंग का फॉर्म डाल दिया और मैं सोया रहूंगा या बैठा रहूंगा और मेरा यूपीएससी टॉपर आ जाएगा, तो ये कभी नहीं होगा। आपको इसके लिए जलना पड़ेगा, आपको मेहनत करना पड़ेगा, आपको पग पग पे ठोकरें खाने पड़ेगी, आपकी दुनिया की बात सहनी पड़ेगी, आपको घर वालों का बात सहना पड़ेगा, आपको समाज का बात सुनना पड़ेगा, लेकिन आपको वहां पे केवल सुनना ही होगा, आपको वहां पे रिप्लाई नहीं करना है। रिप्लाई कैसे देना है? तो रिप्लाई आपको एक ही चीज से देना है, मेहनत के द्वारा। और वह मेहनत इस तरीके से कि आपके सामने कितनी भी बड़ी रुकावटें आ जाए, कितना कितना भी बड़ा गुरुत्वाकर्षण आ जाए, लेकिन आप डगमगाएंगे नहीं, आगे बढ़ेंगे, केवल चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, तब तक चलेंगे जब तक कि आपकी मंजिल नहीं मिल जाती। मंजिल मिलने के बाद भी नहीं रुकेंगे, फिर भी चलते रहेंगे और इस दुनिया के लिए एक नायाब तोहफा, नया चीज करेंगे। तो आपको थकना नहीं है, हारना नहीं है, बल्कि आपको मेहनत करना है हर पल हर समय। कोई भी महान जब बनते हैं, कोई भी अच्छे जो व्यक्ति होते हैं, तो उन्होंने कहीं ना कहीं मेहनत किया होगा, कर्म किया होगा। ऐसा नहीं है कि अपने नसीब पर, अपने भाग पे, अपने माता पिता पर दोष लगाते होंगे। वह सब चीज को छोड़कर वह खुद मेहनत किया होगा, खुद जला होगा, खुद तपा होगा और तब जाके वह बना होगा एक इंसान। तो आप भी हमेशा अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित रहिए, हमेशा लगे रहिए, दिन रात उसके लिए मेहनत कीजिए और बैठने का कभी मत नाम लीजिए, चलते रहिए। कभी भी कल पर मत छोड़िए। जो करना है आज आपको करना है, आज आपको उठना है, आज जगना है और आज से ही स्टार्ट करना है। कभी नहीं पछताना है कि मैंने पहले क्यों नहीं किया, क्योंकि जब जगे तब सवेरा। आपकी जब नींद खुल जाती है, जब आप उस काम के लिए स्टार्ट कर देते हैं, जब शुरुआत कर देते हैं, उसी समय से आपके लक्ष्य मिलना शुरू हो जाता है।
तो आप भी लगे, मेहनत करें और कभी भी अपने आप से बहाना बनाना छोड़िए कि मुझे पैसे नहीं है, मुझे घर नहीं है, मेरे पास धन दौलत की कमी है, मेरे माता पिता ने अच्छे संस्कार नहीं दिए, मुझे माता पिता ने अच्छे स्कूल में नहीं भेजा। तो ये बहाना छोड़िए और जो है उसी पर गुमान कीजिए और उसी को लेकर आगे बढ़ना है, क्योंकि वो होने वाला भी नहीं है और उसके शोक में मर जाना भी अच्छी बात नहीं है। तो आप जो इस धरती पर आए हैं एक मुकाम के लिए, उस मुकाम को पाइए, इस दुनिया का कल्याण कीजिए, अपना कल्याण कीजिए और दूसरे के लिए एक जलती हुई सूरज के रोशनी की तरह बनिए। तो चलते रहिए, कभी रुकना नहीं है जब तक कि आपके लक्ष्य न मिल जाए, चाहे लोग कितना भी कुछ क्यों न कहें, क्योंकि लोग आपको केवल कहेंगे, परवाह नहीं करते हैं। लोग आपके बारे में सोचेंगे बुरा, लेकिन कभी अच्छाई नहीं कर सकते आपके लिए। तो आपको ही करना पड़ेगा, दुनिया को आपको ही दिखाना पड़ेगा। तो जगिए, लगिए और आज से चलना शुरू कर दीजिए। अपने लक्ष्य की एक एक कदम, एक एक इमेजिन पावर को अपने कॉपी में लिख डालिए। प्रतिदिन पांच मिनट लिखिए कि आप क्या करना चाहते, क्या पाना चाहते, क्या बनना चाहते हैं, और उसे डेली प्रतिदिन आप लिखे, डेली पढ़े और देखें कि आपकी मंजिल कितनी करीब आ रही है। जो भी कमियां आती है उस कमियों को दूर करने का उपाय करें। अगर दूर हो जाती है तो फिर नया लक्ष्य बनाए, उसको पाले, वो मिलता है फिर बनाए। कभी बैठना नहीं है, रुकना नहीं है, चलते रहना है और चलते रहिए। जिस दिन आपकी चलने की रफ्तार तेज रहेगी, चलते रहिएगा, तो उस दिन आपकी मंजिल भी बहुत करीब हो जाएगी। तो चलिए, बैठिए मत, चलते रहिए, लक्ष्य की ओर बढ़िए, एक अच्छे गाइडलाइन में बढ़िए, बस चलते रहिए, चलते रहिए, चलते रहिए।